कार्बो मोनोस्टाइड हासिल करने के लिए अब जली केसिट और फार्मी केसिट को जब सेट्विरी केसिट के साथ विरंद किया जाता है तो कार्बो मोनोस्टाइड हासिल होती है पानी केसिट को जाब सेजूरी केसिट के साथ A3OO8 आपकर रेक्शन इसके तीजे में पानी और कारबोन मॉनोस्टाइड हासिब होती है A2O चाब 3O2 C008 और 2I ये अपज़ी केसिट का पांगूला है जाब इसे हम सेजूरी केसिट के साथ जरू करेंगे तो हमें कार्बन डार्म डार्टाइड, काज़न मॉनोस्टाइड और पानी हासि को जोड़ो इसी तरह जब कारबित है कारबन गों और सीजें के साथ जरू किया जाता है तो हमें डार्म ताइड हासिड होती है